आज हम लोग पाठ दो कवर करेंगे और ये है घर, यानी एक बार फिर से हम लोग अपने परिवार से कनेक्ट होंगे और उनके इम्पोर्टेंस को समझेंगे। ये एक पोयम है, एक कविता है और कविता के, कविता को लिखने वाले इंसान को कवि कहा जाता है। पापा क्यों अच्छा लगता है अपना प्यारा प्यारा घर, घूम घाम ले खेल खाल ले नहीं भूलता लेकिन घर। यानी यहाँ पर इम्पोर्टेंस बताया जा रहा है, वो बच्चा सवाल पूछ रहा है अपने पापा से कि पापा अपना घर इतना अच्छा क्यों लगता है? हम लोग घूमने जाते हैं, खेलने जाते हैं, लेकिन सब जगह से जब भी वापस आते हैं तब घर को ही खोजते हैं। नहीं आपको लगता पापा है माँ की गोदी सा घर, मम प्यारी प्यारी ममता वाला सुंदर सुंदर न्यारा घर। वो कहता है कि पापा आपको नहीं लगता कि हमारा घर बिल्कुल माँ की गोद की तरह है? क्यों कह रहा है वो अपने पापा को? क्योंकि जैसे आप अपने मम्मी के गोद में बिल्कुल आराम से और शांति से बैठ जाते हो और सुकून महसूस करते हो, आपको बहुत अच्छा लगता है, ठीक वैसे ही वो भी बता रहा है कि हमारा घर भी होता है। जब हम अपने घर वापस आते हैं तो बिल्कुल वैसे ही लगता है, हमें बहुत रिलैक्स फील होता है। इसीलिए वो कह रहा है कि हमारा घर जो है ना वो बिल्कुल माँ की गोद की तरह है, हम लोग वहाँ पर रिलैक्स महसूस करते हैं। थक थक कर जब वापस आते हैं, कैसे बिछ बिछ जाता घर, खिला पिला आराम दिलाकर नई ताजगी देता घर। यानी घर जब आप वापस जाते हो तो जाकर फ्रेश होते हो, फिर खाना खाते हो और खाना खाने के बाद रेस्ट करते हो, आराम करते हो। तो जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो उस बच्चे को बहुत अच्छा लगता है और वो बता रहा है कि हमारा घर कितना प्यारा है कि कहीं से भी वापस आओ तो आकर हमें इसके साथ बेहतर महसूस होता है। तो इस पाठ में हमें सिखाया जा रहा है कि हमारा घर बहुत सुंदर है। क्यों है सुंदर? क्योंकि आप कहीं से भी वापस आओगे ना तो ये आपको किसी भी काम में आगे उलझाएगा नहीं, बल्कि घर आने का मतलब होता है कि अब आपके सारे काम ख़त्म, आप यहाँ रहो, खाओ, पियो और आराम करो। तो यही यहाँ पर कवि दिविक रमेश हमें सिखा रहे हैं कि घर बिल्कुल माँ की तरह होता है और वो हम, हमारी केयर करता है, जैसे हमारी माँ करती हैं। और जैसे खुशी मिलता है हमें उससे मिलकर माँ से, ठीक वैसे ही घर जाकर मिलता है। तो इस चैप्टर से क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं? पहला क्वेश्चन, बच्चे को घर अच्छा क्यों लगता है? बच्चे को घर अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि वो वहाँ पर रिलैक्स यानी सुकून महसूस करता है, इसलिए उसे उसका घर बहुत पसंद आता है। दूसरा क्वेश्चन, यहाँ पर वो बच्चा किससे सवाल कर रहा है? तो यहाँ पर वो बच्चा अपने पापा से सवाल कर रहा है। तीसरा क्वेश्चन, प्रस्तुत पाठ के कवि कौन है? तो इस पाठ के कवि है दिविक रमेश। तो ये था आज का चैप्टर। Thank you.